आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे demand क्या होता है economics में, उसके बाद individual demand, इसके साथ हम डायग्राम्स और स्केड्यूल्स जो टेबल है वो भी हम डिस्कस कर लेंगे। Market demand का भी सेम क्या होता है, टेबल और डायग्राम्स दोनों डिस्कस कर लेंगे। और ये दोनों इंपॉर्टेंट होता है डिस्टिंग्विश बिटवीन पॉइंट जो दो मार्क के लिए आता है, तो आपको ये पढ़ना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद types of demand, उसके बाद डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand जिसको हम लोग फैक्टर अफेक्टिंग demand भी बोलते हैं। ये जो क्वेश्चन है चार मार्क्स के लिए आ सकता है, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। इसके पहले मैंने first chapter and second chapter के ऊपर डिटेल में वीडियो बना दिया है, तो अगर आपने वो नहीं देखा तो आप देख लीजिए। एंड ये जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसमें हम डिस्कस करेंगे law of demand with assumption and exception. Okay, so पहले हम लोग demand डिस्कस कर लेते हैं। एंड अगर आपको इस टॉपिक का नोट्स चाहिए तो आप जो है जो है डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा नोट्स का, तो वहाँ से आप जाके इजीली जो है रीड कर सकते हैं, या इस लेक्चर को आप सुनते समय भी आप खुद का नोट्स बना सकते हैं। हम डिस्कस करते हैं demand क्या होता है, क्योंकि अगर आपको demand समझ में आएगा तो ही बाकी के जो टॉपिक्स है वो आपको समझ में आएंगे। देखो, demand का बेसिक मीनिंग क्या होता है, कोई चीज़ की मांग करना, वो क्या होता है, demand होता है। ठीक है, ये जनरल टर्म में, अगर हम लोग ऑर्डिनरी टर्म में बोलें कि कोई चीज़, जैसे आपको बाइक चाहिए, आपको शूज़ चाहिए, आपको बैग चाहिए, या आपको कोई भी जो भी आपका एक रिक्वायरमेंट है वो क्या हो जाता है, उस चीज़ का आप demand करते हो अपने पेरेंट्स से, या आप खुद सोचते हो कि भाई ये चीज़ मुझे ख़रीदना है, ठीक है, तो आप demand करते हो। लेकिन क्या वो सच में demand है? नहीं। Demand को हम तब बोल सकते हैं economics में जब हमारे पास उतने पैसे हों उस चीज़ को ख़रीदने के लिए, और वो चीज़ हमको यूज़ करने में सेटिस्फाइड भी हैं। ठीक है, मतलब हम ऐसे नहीं है कि भाई ख़रीद लिया बस उस चीज़ का, ओके, हमको क्या होना चाहिए, सेटिस्फेक्शन होना चाहिए, तभी हम बोल सकते हैं कि वो demand है। जैसे मान लीजिए कि ये मिस्टर ए हैं, ठीक है, मिस्टर ए जो है, मिस्टर ए के जो फ्रेंड्स हैं उनके, अब मान लीजिए कि उन सभी पाँच से छः फ्रेंड हैं, ठीक है, टोटल छः फ्रेंड्स हैं, सब अच्छे अच्छे जॉब पोस्ट पे हैं, सब लाखों करोड़ों का उनका सबका बिजनेस है। ठीक है, एक फ्रेंड का जो है एनिवर्सरी आया तो उस टाइम पे इनवाइट किया मिस्टर ए को। ठीक है, मिस्टर ए को इनवाइट किया उनके फ्रेंड ने कि भाई एनिवर्सरी है, आना है, पार्टी है, तो आपको आना है। ठीक है, तो मिस्टर ए क्या के जब गए अपने वाइफ के साथ, ध्यान से सुनना, ठीक है, मिस्टर ए अपने वाइफ के साथ गए तो गए पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन में, रिक्शा मार के, ठीक है, और वहाँ जाने के बाद जब उनकी वाइफ देखती हैं तो जितने भी उनके फ्रेंड या जितने लोग पार्टी में गेस्ट आ रहे हैं सब लोग जो है बड़ी बड़ी कार से आ रहे हैं, अपनी खुद की ओन कार से आ रहे हैं, और सिर्फ ये जो मिस्टर ए थे ये रिक्शे से गए, पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन से बैठ के गए, ठीक है, रिक्शा का यूज़ किया। तो उनकी बीवी को बहुत बुरा लगता है, मिस्टर ए की जो वाइफ रहती है उसको बहुत बुरा लगता है कि मिस्टर ए आप इतना कमाते हो लेकिन फिर भी जो है पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन यूज़ करते हो। तो मिस्टर ए, ये जो मिस्टर ए की वाइफ है वो बहुत नाराज़ हो जाती है और फिर नाराज़ होने के साथ मिस्टर ए की जो वाइफ है वो बोलती है कि मुझे कार चाहिए तभी मैं जो है नेक्स्ट टाइम जो है आऊँगी और आपसे तभी बात करूँगी। और मिस्टर ए जो है पैसे कमाते हैं लेकिन ये क्या है, माइज़र है, मतलब कंजूस हैं, जो हमने सेकंड लेक्चर में पढ़ा था। माइज़र मतलब कंजूस होता है। तो मिस्टर ए बहुत, जैसे बाकी इनके फ्रेंड कमाते हैं वैसे मिस्टर ए भी कमाते हैं, लेकिन जो मिस्टर ए हैं वो क्या है, माइज़र हैं, कंजूस हैं, ठीक है। अब मिस्टर ए कंजूस हैं, इसके लिए क्या करते हैं, वो खर्चा नहीं करते, लेकिन उनकी जो वाइफ है, वाइफ ने क्या डिमांड किया, वाइफ ने बोला जब कार रहेगी, जब कार आप मेरे लिए दिला दोगे तभी मुझसे बात करना, ठीक है, मुझे कार चाहिए चाहिए, है ना। तो अब यहाँ पे वाइफ ने क्या किया, डिमांड किया। क्या डिमांड किया, कार का डिमांड किया, ठीक है। मिस्टर ए के पास, मिस्टर ए माइज़र हैं लेकिन उनकी एबिलिटी है ना, मतलब वो मिस्टर ए क्या कर सकते हैं, मिस्टर ए पे कर सकते हैं ना, एबिलिटी टू पे मतलब he can pay for the car, right. तो नेक्स्ट डे क्या हुआ, मिस्टर ए ने क्या किया, गए शोरूम में और फिर एक कार जो है बुक करके आ गए। तो मेरा यहाँ पे एक क्वेश्चन है कि मिस उनके वाइफ ने डिमांड किया, उनको कार मिल गया, तो क्या इसको हम डिमांड कहेंगे? थोड़े वक्त के लिए सोचिए और आप आंसर कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। तो अगर आपका आंसर है यस, ये डिमांड है, तो आप सभी लोग रॉन्ग हैं। अगर किसी ने बोला कि डिमांड है तो ये रॉन्ग है, ये डिमांड नहीं है। क्यों? क्योंकि डिमांड का एक बेसिक डेफिनेशन है, अगर बेसिक फॉर्मूला है कि मिस्टर ए के वाइफ को क्या था, डिज़ायर था कार चाहिए, तो उनका डिज़ायर था। मिस्टर ए का एबिलिटी भी था, वो पे भी कर सकते थे, लेकिन मिस्टर ए क्या है, माइज़र हैं, कंजूस हैं, तो इनका, इनको खर्च करने में बहुत जो है सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता है, तो यहाँ पे विलिंगनेस टू पे नहीं है। दैट मीन्स मिस्टर ए इसलिए कार खरीद के दे रहे हैं क्योंकि उनकी वाइफ ने जिद किया है, ठीक है, he is not ready to pay, ठीक है, एबिलिटी है, पे कर सकता है, बट एक्चुअली वो पर्पसफुली वो नहीं कर रहे हैं, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनकी वाइफ ने डिमांड, उनकी वाइफ ने बोला, तो उसको हम डिमांड नहीं बोल सकते। डिमांड तभी होगा जब आपका डिज़ायर है और आपके पास उतने पे करने के लिए पैसे भी है और आपको वो चीज़ like willingness basically a kind of satisfaction, और आप सेटिस्फाइड भी हो, ठीक है, तो उसको हम क्या बोल सकते हैं, डिमांड बोलते हैं, ठीक है। अब इसको हम लोग प्रैक्टिकल वे में देखते हैं। जैसे प्रैक्टिकल वे में समझते हैं कि जैसे एक पर्सन है, एक पर्सन का इनकम टेन थाउजेंड है, तो वो खर्चा कितना करेगा, टेन थाउजेंड ही करेगा। ऐसा है कि टेन थाउजेंड है तो उसका बीस हज़ार खर्चा करेगा, नहीं ना। अगर किसी का जो है फिफ्टीन थाउजेंड है तो एक्सपेंडिचर भी किसके हिसाब से करेगा, फिफ्टीन थाउजेंड के हिसाब से करेगा, तो डिमांड भी क्या करेगा, फिफ्टीन थाउजेंड, क्योंकि इसका एबिलिटी भी उतनी ही है, राइट। तो जो टेन थाउजेंड वाला है वो स्पेंडिंग कम करेगा, फिफ्टीन थाउजेंड वाला थोड़ा सा स्पेंडिंग ज़्यादा करेगा, राइट। तो डिमांड जो होता है वो उसके इनकम के ऊपर डिपेंड होता है, उसका कितना इनकम है वो डिपेंड होता है। दूसरा प्राइस के ऊपर डिपेंड होता है।
अगर प्राइस बहुत ज़्यादा हो तो उसका demand कम करेगा वो, क्योंकि उसके पास उतने इनकम नहीं है। So basically income is a source of demand actually, कितना हमारा इनकम है उसके हिसाब से हम demand करते हैं, ठीक है। ये आपको जनरल थोड़ा सा मैंने आपको एक्सप्लेन किया। अब आपको समझ में आ गया demand क्या है, demand क्या है। देखो पहला पॉइंट क्या बोलता है, goods are demanded because they had a utility, मतलब उसको ज़रूरत है, नीड है, इसके लिए क्या होता है, demand किया जाता है। जैसे उनकी वाइफ ने देखा कि सब लोग खुद की कार से आ रहे हैं और हम रिक्शे से आ रहे हैं, तो भाई हमको, हम भी उतना कमाते हैं, हम भी उतने अमीर हैं, हमको भी कार चाहिए, तो वो यूटिलिटी था उनका, राइट। तो गुड्स demand किया जाता है जब उस चीज़ की यूटिलिटी हो, ठीक है। Goods is is quantity of commodity that person is ready to buy at a particular price during given period of time. Demand वो होता है जब एक पर्सन उस पर्टिकुलर प्राइस पे ख़रीदने के लिए तैयार हो जाता है, ठीक है। जैसे मैंने बताया कि दस हज़ार इनकम है तो दस हज़ार क्या कर सकता है, एक्सपेंडिचर कर सकता है, right. So he is ready to pay ten thousand just because he has he is he has ability to pay, right. तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, demand बोलते हैं। आपको बाइक खरीदना है और बाइक की कीमत जो है दो लाख रुपया है और आपके पास जो है सिर्फ पचास हज़ार है, तो उसको हम demand बोलेंगे क्या? नहीं। सो demand कब बोलेंगे, जब आपने एक demand किया कि भाई मुझे बाइक चाहिए और आपके पास दो लाख रुपए भी है पे करने के लिए उस पर्टिकुलर टाइम पे उस पर्टिकुलर प्राइस को, तो हम उसको क्या बोलते हैं, demand बोलते हैं। और Economics में क्या होता है, demand रिफर्स टू डिज़ायर, जो मैंने बताया, desire plus ability to pay and willingness to pay for it, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, demand बोलते हैं। समझ में आ गया पूरा demand की कहानी। Demand मतलब क्या होता है, demand का नॉर्मली मीन्स कोई चीज़ की मांग करना, बट Economics में demand तभी होता है जब उस चीज़ का डिज़ायर हो और उस पर एबिलिटी भी हो पे करने की, प्लस सेटिस्फैक्शन भी ज़रूरी है। अगर सेटिस्फैक्शन नहीं है तो फिर उसको demand नहीं बोलेंगे। आपको कहानी भी समझ में आगे रहेगी, राइट। चलो अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं individual demand. Very simple, individual मतलब क्या होता है, जब एक पर्टिकुलर पर्सन, सिंगल पर्सन जब क्या करता है, demand करता है, उसको हम एक individual demand बोलते हैं, ठीक है। तो इसको डेफिनेशन कैसे लिखोगे, individual demand is demanded by an individual, मतलब जब कोई एक सिंगल पर्सन क्या करता है, demand करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, individual demand बोलते हैं, ठीक है। इंडिविजुअल, जो individual demand है वो क्या इंडिकेट करता है, वो क्या बताता है कि ये जो डिफरेंट क्वांटिटी ऑफ कमोडिटी है, ठीक है, one two three four, different quantity of commodity demand किया जाता है किसके जरिए, बाय अ कंज्यूमर। जब एक कंज्यूमर क्या करता है, demand करता है, ठीक है, डिफरेंट क्वांटिटी, अलग अलग क्वांटिटी एक पर्टिकुलर प्राइस पे, ठीक है, और एक डिफरेंट प्राइस पे गिवन पीरियड ऑफ टाइम में, उसको हम क्या बोलते हैं, individual demand. I repeat again, Individual demand वो होता है जो एक कंज्यूमर क्या करता है, कमोडिटी का डिमांड करता है, ठीक है। उसके बाद क्या बोलना है, individual demand वो बताता है कि एक कंज्यूमर है जो अलग-अलग क्वांटिटी खरीदता है अलग-अलग प्राइस पे, उसको हम क्या बोलते हैं, individual demand बोलते हैं। तो अगर ये सेंटेंस समझे तो आप ये diagram भी बना लोगे क्या। Individual demand मतलब क्या होता है, different 1 2 3 4 5 different quantity of commodity demanded by a consumer at different price, it is called as individual demand. और ये diagram शेड्यूल है, शेड्यूल भी आप इजीली बना सकते हो, राइट। इसको अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो ये अबाउट diagram में क्या शो कर रहा है, lower quantity of commodity is demanded at higher price. एक क्वांटिटी डिमांड किया जा रहा है हायर प्राइस पे, हायर क्वांटिटी डिमांड किया जा रहा है लोअर प्राइस पे, यही चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, ठीक है। बाद में एग्जांपल दे दिया है कि, अ, दस रुपये पे वन के जी डिमांड था और टू रुपीज़ पे फाइव के जी डिमांड है, ओके। इसका diagram आपको कैसे बनाना है, वेरी सिंपल, मैं आपको यहाँ पे बना के भी दिखा देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए, ठीक है। थोड़ा वाई एक्सेस, मेरा थोड़ा राइटिंग थोड़ा सा बेयर कर लेना, ये वाई एक्सेस है, मैं इसको रफ करके वापस अच्छे से बनाता हूँ, ठीक है। देखिए ये एक्स एक्सेस है और ये क्या है, वाई एक्सेस है, ठीक है। एक्स एक्सेस को मैं क्या रखूँगा, क्वांटिटी डिमांडेड, ठीक है। वाई एक्सेस के क्या रखूँगा, प्राइस रखूँगा, क्या रखूँगा, प्राइस। अब यहाँ पे देखो क्वांटिटी डिमांडेड कितना, एक से लेके पाँच तक है, तो ये तो ओरिजिन जीरो होता है, उसके बाद one two three four and fifth. फिर यहाँ पे क्वांटिटी डिमांड दो से स्टार्ट है, दस तक है, तो जीरो के बाद क्या आएगा, दो, फिर उसके बाद चार, उसके बाद छः, उसके बाद आठ, फिर उसके बाद दस, ठीक है। ये आपने लिख लिया। अब जब प्राइस दस रुपया था, जब प्राइस दस रुपया था तो क्वांटिटी डिमांड कितना था, वन था। ये प्राइस क्या है, वाई एक्सेस इज प्राइस, तो जब प्राइस टेन रुपीज़ था तो क्वांटिटी डिमांड कितना था, वन यूनिट था, वन के जी था, तो ये मेरा एक पॉइंट निकल गया। जब प्राइस आठ रुपया हुआ तो दो क्वांटिटी सेम, इस तरीके से जो है आपका इस तरीके से demand curve क्या होगा, डाउनवर्ड यहाँ पे आ जाएगा, फिर उसके बाद दिस वन, फिर उसके बाद दिस, तो ये demand curve क्या हो जाएगा आपका, डाउनवर्ड हो जाएगा, डी डी कर्व हो जाएगा। समझ में आ गया कैसे? एक diagram अगर मैंने आपको बता दिया सीखने के तो आप सारे diagram बना सकते हैं, ठीक है। अब ये सेम diagram इस तरीके से यहाँ पे देखो बना है, राइट। अब इसको अगर आपको एक्सप्लेन करना है तो आप कैसे एक्सप्लेन करोगे? सबसे पहले ये diagram में ये वाई एक्सिस क्या दिख रहा है, प्राइस दिख रहा है, एक्स एक्सिस क्या दिख रहा है, क्वांटिटी डिमांड दिख रहा है, ये डी डी कर्व क्या है, demand curve है, ठीक है। तो आपका ये पहला पॉइंट क्लियर हो गया, ठीक है। दूसरा पॉइंट आपको ये बताना है कि demand curve क्या हो रहा है, यहाँ से ऊपर से क्या आ रहा है, नीचे आ रहा है, मतलब ये लेफ्ट हो गया और ये क्या हो गया, राइट हो गया।
तो demand curve downward from left to right. Okay, ये क्यों लेफ्ट टू राइट हो रहा है? जस्ट बिकॉज जब प्राइस हाई था तो demand क्या था, लो था, एंड जब प्राइस लो हुआ तो demand क्या हो गया, हाई हो गया। So there is a inverse relationship, मतलब अपोजिट रिलेशनशिप है कि जब प्राइस बढ़ रहा है तो demand घट रहा है, जब प्राइस घट रहा है तो demand बढ़ रहा है, इसलिए demand curve क्या हो रहा है, डाउनवर्ड हो रहा है फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। समझ में आई बात? चलो ओके, तो इस तरीके से आपको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। यहाँ पे देखो लिखा भी है इनवर्स मतलब अपोजिट, उल्टा, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं market demand. Market demand मतलब मार्केट मतलब क्या होता है, एक मार्केट है उसमें कितने सेलर, एक कितने कंज्यूमर होंगे, ठीक है। अच्छा हाँ, आप demand पढ़ रहे हो तो सोचो, think like you are consumer, तो कंज्यूमर के प्रोस्पेक्टिव से पढ़ोगे तो आपको और अच्छे समझेगा, राइट। तो मार्केट में एक कंज्यूमर होता है नहीं, वहाँ पे बहुत सारे कंज्यूमर होते हैं, एन नंबर ऑफ कंज्यूमर, दस बीस पचास सौ, है ना। तो market demand मतलब क्या होता है, ऐसा demand जो बहुत सारे कंज्यूमर क्या करते हैं, कमोडिटी का demand करते हैं, उसको हम लोग market demand बोलते हैं। ये जनरल टर्म में market demand मतलब क्या हुआ कि बहुत सारे लोग demand करते हैं कमोडिटी का, वो क्या होता है, market demand होता है, ठीक है। अब इसको एक्सप्लेन कैसे करोगे सर? देखो, market demand इंडिकेट करता है कि total quantity of commodity demanded by, total quantity of commodity demanded by all consumer, जितने भी कंज्यूमर demand करते हैं वो सबका टोटल कितना कमोडिटी demand किया उसी एक पर्टिकुलर टाइम में, जैसे सिक्स मंथ का पीरियड हो सकता है, थ्री मंथ का पीरियड हो सकता है, है ना, वन ईयर का पीरियड हो सकता है, उस पर्टिकुलर टाइम में जितना भी demand करते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, market demand बोलते हैं। I repeat again, market demand क्या इंडिकेट करता है, क्या बताता है कि जो भी डिफरेंट जितना टोटल क्वांटिटी कमोडिटी जो है वो demand किया जाता है किसके जरिए, ऑल कंज्यूमर के जरिए, ठीक है, एक पर्टिकुलर टाइम में। क्योंकि हम जब demand को मेजर करते हैं तो या तो हम सिक्स मंथ का मेजर करेंगे, या तो वन ईयर का मेजर करेंगे, या तो थ्री इयर्स या फोर इयर्स का मेजर करेंगे, क्वार्टरली, हाफ ईयरली और ईयरली बेसिस पे, ठीक है। चलो, ये मार्केट, ये शेड्यूल है, लाइक टेबल है, शेड्यूल को हम टेबल भी बोल सकते हैं, राइट। ये टेबल है, आप इजीली एक्सप्लेन कर। यहाँ पे देखो जो पहला क्या प्राइस लिया है, ठीक है, प्राइस क्या टेन एट सिक्स फोर, और उसके बाद जो है market demand है, तो यहाँ पे market demand जैसे मान लीजिए कि कंज्यूमर ए है, कंज्यूमर बी है, कंज्यूमर सी है। यहाँ पे मैंने तीन कंज्यूमर का लिया है, आप चार कंज्यूमर का भी एग्जांपल ले सकते हो, क्योंकि market demand मतलब एक से ज़्यादा कंज्यूमर। सो ये सब का जब प्राइस टेन रुपीज़ था तो कंज्यूमर ए ने जो है पाँच क्वांटिटी खरीदा, कंज्यूमर बी ने दस खरीदा, कंज्यूमर सी ने पंद्रह खरीदा, तो टोटल कितना हो गया, थर्टी हो गया। सो इसके लिए बोला market demand indicate total quantity demanded by all consumer, A B C, all consumer, एक पर्टिकुलर टाइम में। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, market demand बोलते हैं। तो I am sure ये टेबल आपको समझा रहेगा, राइट।
और कंसेप्ट वही सेम है कि जब प्राइस हाई था, देखो जब टेन रुपीज़ था तो क्वांटिटी demand कितना था, लो था, थर्टी था। और जब प्राइस क्या हो गया, लो हो गया, जब प्राइस लो हो गया टू रुपीज़ हो गया, क्वांटिटी demand क्या हो गया, demand, market demand बढ़ गया। ओके, I am sure आपको समझा रहेगा। और देखो यहाँ पे जो diagram बनाया है market demand का, ये जो market demand का सेम एक्सप्लेनेशन वैसे सेम टू सेम रहेगा। सर कैसे, Y axis price, X axis quantity, और यहाँ पे market demand आप बोल सकते हो। D D is demand market curve, ठीक है। ये क्या हो रहा है, डाउनवर्ड हो रहा है, देखो एरो बना है, डाउनवर्ड हो रहा है, कहाँ से, लेफ्ट से राइट। क्यों लेफ्ट से राइट हो रहा है, जस्ट because price higher जब होता है तो demand लो होता है, जब प्राइस लो होता है तो demand क्या होता है, हाई होता है। Higher the price lower the demand, lower the price higher the demand. When price increases demand decreases, when price decreases demand increases, है ना। तो ये इस तरीके से क्या करना है, आपको diagram को एक्सप्लेन करना है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, एक इनवर्स रिलेशनशिप हो गया। क्या हो गया, ये इनवर्स रिलेशनशिप हो गया, हो गया बिटवीन प्राइस एंड demand, क्योंकि प्राइस बढ़ रहा है तो demand घट रहा है, अपोजिट जा रहा है, प्राइस बढ़ रहा है तो demand घट रहा है, प्राइस घट रहा है तो demand बढ़ रहा है, तो ये अपोजिट हो गया, इसी को हम क्या बोलते हैं, इनवर्स रिलेशनशिप। ओके, चलो एक टॉपिक और हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद जो है नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग अफेक्टिंग जो demand है वो हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, चलो types of demand में हम लोग क्लियर कर लेते हैं। देखो types of demand में इनडायरेक्ट individual demand जो है वो भी और market demand वो भी demand टाइप्स में ही आता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अलग से कंसेप्ट दिया types of demand में, वो हम लोग थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। पहला बोला डायरेक्ट demand, सिंपल है। डायरेक्ट demand मतलब क्या होता है, आप जो है हलवाई की दुकान पे गए और आपने क्या किया, लड्डू खरीदा और खा गए, वो क्या हो गया, डायरेक्ट demand हो गया। क्या समझा, डायरेक्ट demand मतलब ऐसा demand जब आप दुकान पे गए और आपने खरीदा और डायरेक्टली कंज्यूम कर लिया, वो क्या हो गया, डायरेक्ट demand हो गया, ठीक है। अब इकोनॉमिक लैंग्वेज में आपको मैं समझ जाता हूँ, जैसे मैंने आपको लड्डू वाला बताया वही चीज़ आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। देखो when goods and services are demanded to satisfy human needs directly, आपको भूख लगी थी, आपने होटल में गए खाना खा लिया डायरेक्टली, आपकी भूख मिट गई, तो क्या हो गया, एक डायरेक्ट demand हो गया। अब इकोनॉमिक लैंग्वेज में अगर हमको समझाना है तो it is called as direct demand. देखो जैसे demand फॉर फूड, जैसे मैंने आपको बताया होटल में गए खाना खा लिया डायरेक्टली, क्लोथ आपने खरीदा डायरेक्टली, आप उसको यूज़ कर रहे हो, राइट। उसके बाद आपने कंप्यूटर खरीदा तो कंप्यूटर का यूज़ कर रहे हो, मोबाइल खरीदा, राइट, तो उसका आप डायरेक्ट यूज़ कर रहे हो ना। ऐसा है क्या मोबाइल खरीदने के बाद उसको वापस से रिपेयर करवा रहे हैं, उसके अंदर कुछ बनवा रहे हैं, फिर यूज़ कर रहे हो, नहीं ना, डायरेक्टली आप यूज़ करते हो, राइट। सो क्या हो गया, डायरेक्ट demand हो गया, मतलब ऐसा कमोडिटी जिसको अपन यूज डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। इनडायरेक्ट उसका उल्टा होता है। इनडायरेक्ट मतलब ये हुआ कि अपन दुकान पे गए, किराने का शॉप पे, उधर से शक्कर लिया, उसके बाद आटा लिया, बिंदी के लिए अलग से लिया, फिर वो सब मसाला लिया और फिर घर पे लाके उसको बनाया, फिर लड्डू खाया, वो इनडायरेक्ट हो गया। तो इनडायरेक्ट में क्या होता है, आपको बना बनाया प्रोडक्ट नहीं मिलता है, आपको प्रोडक्ट बनाना पड़ता है, मैन्युफैक्चर करना पड़ता है। अब मान लीजिए कि अगर घर आपको बिल्डिंग बनाना है तो बिल्डिंग बनाने के लिए आपको इंजीनियर लेबर्स के रिक्वायरमेंट होगी, है ना, सेम टू सेम, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट demand बोलते हैं, ठीक है।
तो अब मान लीजिए कि आपके पास ढेर सारे ऐसे मतलब लकड़े पड़े हैं, तो उस चीज़ को आपको लकड़े को चेयर में, फर्नीचर में कन्वर्ट करने के लिए आपको लेबर का रिक्वायरमेंट होगा। तो लकड़ा क्या हो जाएगा, रॉ मटेरियल हो जाएगा, उसको फिर लेबर्स का यूज़ करके उसको हम लोग फर्नीचर में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट demand बोलते हैं। When goods, when demand for one commodity give the rise to the another demand, मतलब जब एक कमोडिटी का demand किया जाता है तो उसकी वजह से दूसरे कमोडिटी का demand बढ़ जाता है, उसको हम क्या बोलते हैं, इनडायरेक्ट। जैसे एग्जांपल के तौर पे raw materials, labours, machine etcetera are not demanded to serve directly. अब मान लीजिए कि आप लेबर का, लेबर आप यूज़ कर रहे हो या लेबर का आप demand कर रहे हो, तो लेबर का यूज़ करके आप कोई दूसरी चीज़ बनाओगे ना, डायरेक्टली तो आप यूज़ नहीं कर रहे हो। लेबर को आप यूज़ कर रहे हो प्रोडक्शन प्रोसेस में, मतलब उससे कुछ और, जैसे मान लीजिए आपका आइसक्रीम का जो है मैन्युफैक्चरिंग है, ठीक है, तो आप लेबर का यूज़ करोगे, मशीन का यूज़ कर रहे हो, क्या करने के लिए, आइसक्रीम बनाने के लिए, तो ice cream will become direct demand, लेकिन बाकी उसमें लेबर और मशीन का यूज़ कर रहे हो ना, तो क्या हो जाएगा, इनडायरेक्ट demand हो जाएगा। समझ रहे हो मेरी बात? चलो, अगर ये पॉइंट आपको समझा अच्छे से तो कमेंट करना जरूर, ठीक है। जॉइंट demand और कॉम्प्लीमेंट्री demand. अब joint demand and complementary demand ये होता है कि दो प्रोडक्ट एक साथ demand किए जाते हैं। जैसे मान लीजिए पेपर और पेन दोनों जॉइंट हो गए, कार और पेट्रोल दोनों एक साथ demand किया जा रहा है, राइट। तो उसको हम क्या बोलते हैं, joint demand. When two or more commodity are demanded at same same time, जब दो कमोडिटी, जब दो या दो से ज़्यादा कमोडिटी डिमांडेड किए जाते हैं सेम टाइम पे, उसको हम क्या बोलते हैं, to satisfy single wants it is called as joint demand. For example car and petrol, pen and paper, toothbrush and toothpaste, है ना। आपके पास टूथब्रश रहेगा लेकिन अगर टूथपेस्ट नहीं है तो फिर उसका रह के क्या मतलब है, तो आपको टूथपेस्ट लेना ही पड़ेगा, right. So both commodity are demanded at same time, so that is called as joint demand और complementary demand. Composite demand, composite demand मतलब क्या होता है कि जब कमोडिटी डिमांडेड किया जाता है मल्टीपल यूजेस के लिए, क्या करने के लिए, मल्टीपल यूज करने के लिए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कंपोजिट demand. एग्जांपल के तौर पे इलेक्ट्रिसिटी, ठीक है, लाइटिंग और कुकिंग एक्सेट्रा हम लोग यूज़ करते हैं, है ना। मिल्क का हम लोग क्या करते हैं, टी बनाने के लिए, कॉफ़ी बनाने के लिए, आइसक्रीम बनाने के लिए, so that is also a composite demand, है ना। कॉम्पिटिटिव demand, कॉम्पिटिटिव demand मतलब ये होता है कि जब दो गुड्स क्लोज सब्स्टिट्यूट होता है। अब कॉम्पिटिटिव मतलब कंपटीशन, और कंपटीशन कैसे होगा कि जब दो प्रोडक्ट सेम टू सेम होगा। अब मान लीजिए टूथपेस्ट एक प्रोडक्ट है, उसमें बहुत सारे कंपनी के ब्रांड है, तो एक दूसरे से क्या करते हैं, कंपटीशन करते हैं ना, तो वो क्या हो गया, कॉम्पिटिटिव demand हो गया। तो वही बोलता है when two goods are close substitute, एक जैसा हूबहू जब होता है, each other demanded for the commodity compete with its substitute is called as competitive demand. इसलिए क्या होता है कि जब सब्स्टिट्यूट होता है तो एक दूसरे का demand क्या करते हैं, कॉम्पिटिट करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉम्पिटिटिव demand. जैसे मान लीजिए कि आप दुकान पे गए, लेस का चिप्स, हल्दीराम का चिप्स और डायमंड का चिप्स, तो क्लोज सब्सटीट्यूट है तो एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, कंपटीशन कर रहे हैं, ऐसा नहीं फाइट कर रहे हैं, बट एक्चुअल में किसका ज़्यादा सेलिंग में वो एक, एक तरीके का कॉम्पिटिटिव हो गया, राइट। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे tea and coffee, Pepsi and cola etcetera, ये एग्जाम्पल दिया। Okay, so I am sure आपको समझा रहेगा types of demand. हमने जो है तीन क्वेश्चन डिस्कस कर लिया है यहाँ पे, जो हम लोग ने स्टार्टिंग में बताया था आपको कौन से टॉपिक हम लोग डिस्कस करेंगे। देखो ये क्वेश्चन हमारा हो गया what is demand, individual, market demand, types of demand. Next lecture में हम डिस्कस करेंगे डिटर्मिनेंट्स ऑफ demand.